Hey guys, hi, this is Abhishek, master teacher of at Vedantu. कैसी चल रही जिंदगी, कैसे हो मेरे शेरो शेरनियो? वेलकम टू दिस धमाकेदार सेशन। और मैं आपको शुरू करने से पहले ये थंबनेल दिखाना चाहता हूँ। हाँ, मेरे को पता है कि भाई मैंने खुद ये कल वीडियो बनाई थी saying that it is fake blueprints all over the online platforms right now, है ना। सब जगह CBSE Class 10 का फेक ब्लूप्रिंट्स भाई बट रहा है, बेकार का, बेकार की बातें हो रही हैं और क्यों हो रही है विद प्रूफ मैंने आपको यहां पर दिखाया था, है ना। उसी सेशन के अंदर मैंने आपको बताया था कि मैं खुद एक ब्लूप्रिंट का वीडियो लाऊंगा, जो ब्लूप्रिंट मैं निकालूंगा किस कहां से मैं निकाल मैं निकालूंगा इस साल के सैंपल पेपर, इस साल के प्रैक्टिस क्वेश्चंस और साथ ही साथ एडिशनल प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ साथ पिछले 10 साल के सीबीएसई बोर्ड एग्जामिनेशंस को रिव्यू करने के बाद, पेपर्स को रिव्यू करने के बाद हमारे पास एक अंदाजा है कि भाई साहब आपके चैप्टर वाइज मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कितने होने चाहिए पूरे साइंस के लिए। पूरे दो दिन के काम के बाद आज हम इस वीडियो को आपके सामने लेकर आ रहे हैं। और जैसा मैं कह रहा हूं, ये अंदाजा, ये एवरेज मार्क्स है पिछले 10 साल में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करके कि भाई इन इन चैप्टर्स में से इतने इतने सवाल के मार्क्स रेंज में आते हैं, वो एवरेज मार्क्स मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। ये कोई भी आ, क्या कहते हैं ऐसे ही उठाकर हाँ भाई ये चैप्टर इतने मार्क्स का, ये चैप्टर इतने मार्क्स का नहीं बता रहा मैं। मैं जब मैं पिछले पांच साल से पढ़ा रहा हूँ, पिछले पांच साल से हर चैप्टर जब मैं शुरुआत करता हूँ तो इसी आ, क्या कहते हैं मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन को बताते हुए, वेटेज को बताते हुए मैं शुरू करता हूं। और वही आज मैं आपको बताने वाला हूं कि भाई साहब पूरे साइंस में starting from chemical reactions and equation से लेकर आर एनवायरमेंट तक इस पूरे साइंस में मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कितनी है, और मैं आपको उसका प्रूफ देते हुए आगे बढ़ते जाऊंगा। प्रूफ तो सिंपल है भाई, पिछले 10 साल का हमने एनालाइज कर दिया। और साथ ही साथ सीबीएसई के साइड से कुछ हिंट्स भी जरूर होते हैं, वो हिंट्स क्या क्या है वो मैं आपको बताते चलूंगा, ठीक है। तो चलो फिर सीधा सीधा आगे बढ़ते हैं। Let's not wait for anything else. छोटा सा वीडियो है, पांच से दस मिनट के अंदर आपको पूरा क्लैरिटी में दे देता हूं। वीडियो अच्छा लगे तो please make sure to hit the like button and share this video, ताकि कोई बच्चा भटके ना, है ना। भटकना नहीं है हमें, सीधा पढ़ाई करते रहनी है और ये सब देखते रहना है, बस सिंपल सी बात है। और कमेंट्स में मुझे बताना क्या आपको एसएसटी इंग्लिश और मैथ्स के लिए भी ऐसा ही ब्लूप्रिंट का सेशन चाहिए कि नहीं, based on proper analysis of past ten years of board papers, ठीक है। आपका काम हम कर रहे हैं, लाइक करते जाना, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं भाई। चलो तो पहले हम फिजिक्स से शुरुआत करते हैं। फिजिक्स में अगर आप देखोगे clear cut straight forward CBSE ने कह दिया कि सीबीएसई का अगर आप सिलेबस निकालोगे, ये सीबीएसई ने कहा हुआ है। सीबीएसई जैसे मैंने कहा था कुछ हिंट जरूर देती है, तो सीबीएसई ने क्लियरली अगर आप CBSE Class 10 का सिलेबस डाउनलोड करोगे सबसे टॉप में कोर्स स्ट्रक्चर होता है। कोर्स स्ट्रक्चर में क्लियरली सीबीएसई ने बोला है कि लाइट और ह्यूमन आई को मिलाकर तेरह मार्क्स के सवाल आने चाहिए और इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिक इफेक्ट्स को मिलाकर बारह मार्क के सवाल आने चाहिए, यानी कि टोटल फिजिक्स से सिर्फ और सिर्फ पच्चीस मार्क्स के सवाल आने चाहिए। ये क्लियरली सीबीएसई ने अपने कोर्स स्ट्रक्चर में दिया है और ये ऐसे ही रहेगा, ये नहीं बदल सकता। तेरह मार्क्स से कम इन दोनों चैप्टर से और बारह मार्क्स से कम इन दोनों चैप्टर से आ ही नहीं सकता, ज्यादा भी नहीं आ सकता है।
इनके बीच में ऊपर नीचे हो सकती है। हाँ भाई, लाइट ज्यादा आ गया, ह्यूमन आई कम आ गया, लेकिन टोटल 13 ही होगा, ठीक है। अब इसमें पिछले क्लास, पिछले 10 साल के पेपर्स को एनालाइज कर कर ये क्लियरली हमें समझ में आ गया कि लाइट चैप्टर से 8 से लेकर 11 मार्क्स तक के सवाल आते हैं आपको, यानी कि लाइट फिजिक्स में ही नहीं बल्कि पूरे साइंस में सबसे पगड़ा भारी है इसका, सबसे ज्यादा मार्क्स पूरे साइंस में लाइट चैप्टर से ही आती है। 11 मार्क्स तक के सवाल आते हैं, 8 से 11। जैसे कि फॉर एग्जांपल पिछले साल का जो बोर्ड पेपर था उसमें 11 मार्क्स तक के सवाल आपके लाइट चैप्टर से थे, ठीक है। फिर 2 से 5 मार्क के सवाल आपके ह्यूमन आई में आते हैं। हाँ गाइस, सिर्फ 2 मार्क के सवाल भी आते हैं। इनफैक्ट अगर आप इस साल का सैंपल पेपर देखोगे तो सिर्फ 1 मार्क का सवाल आया ह्यूमन आई से, इसलिए मैंने बोला था पिछले सेशन में भाई सैंपल पेपर बिलीव मत करो। 2 से 5 मार्क्स तक के सवाल आते हैं ह्यूमन आई से, तो अगर आप कैलकुलेट करोगे ये 13 मार्क्स का बनता है। वैसे ही इलेक्ट्रिसिटी से 5 से 8 मार्क का सवाल आता है और मैग्नेटिक इफेक्ट से 4 से 7 मार्क का सवाल आता है। टोटल करोगे तो 25 मार्क्स आपको आ जाने चाहिए, ठीक है। तो इस बेसिस में अगर आप देख सकते हो तो भाई फिजिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर लाइट बनती है मार्क्स वाइज और इलेक्ट्रिसिटी बनती है मार्क्स वाइज। और अगर हम पूरे साइंस की बात करें भी तो लाइट चैप्टर सबसे ज्यादा बनता है। इनफैक्ट मैं आपको इस सेशन के एंड में एक पूरा लीडर बोर्ड दिखाऊंगा कि टॉप पे सबसे ज्यादा चैप्टर कौन सा है जिसको सबसे ज्यादा मार्क्स आते हैं, एंड टिल टॉप 10 में आपको दिखाऊंगा, ठीक है। रेडी हो तो देखते जाओ भाई साहब। ये हो गया, ये हो गया फिजिक्स, क्लियर क्लैरिटी मिल गई है। अब आगे बढ़ते हैं टू द नेक्स्ट पॉइंट जो आपका है बायो। बायो में भी क्लियरली सीबीएसई ने बोला हुआ है उस कोर्स स्ट्रक्चर में कि बायो के सारे चैप्टर्स को मिलाकर 30 मार्क्स के सवाल आने चाहिए। कितने मार्क्स के? 30 मार्क्स के सवाल आने चाहिए, इंक्लूडिंग आर एनवायरमेंट। और बेस्ट बात क्या है बता, बेस्ट बात यह है कि सीबीएसई ने कहा है आर एनवायरमेंट से डेडिकेटेड 5 मार्क के सवाल आएंगे उसी कोर्स स्ट्रक्चर में, ठीक है। मैं आपको एंड में दिखाता भी हूँ कोर्स स्ट्रक्चर ताकि आपको मेरी बात का पूरा प्रूफ मिले, ठीक है। तो उस कोर्स स्ट्रक्चर में बोला कि भाई आर एनवायरमेंट से डेफिनेटली 5 मार्क के सवाल स्ट्रेट फॉरवर्ड आने चाहिए, कोई उसमें मिलावट नहीं होगी। 5 मार्क मतलब 5 मार्क गारंटीड आपको आर एनवायरमेंट से आएगा। तो 5 मार्क यहाँ पे कंफर्म हो गए। इसके बाद जो बाकी 25 मार्क्स है बायो में, बायो में टोटल 30 मार्क के सवाल आने चाहिए, 30 मार्क्स पक्का है, ठीक है, कोर्स स्ट्रक्चर के हिसाब से। बाकी जो 25 मार्क्स है ना वो आपको लाइफ प्रोसेस में से 9 से 10 मार्क का सवाल आता है, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन से 3 से 4 मार्क्स का, और how do organism reproduce से 6 से 7 मार्क्स का, हेरिडिटी से 6 से 7 मार्क्स का। तो इन सबको टोटल करोगे तो 25 मार्क्स आने चाहिए। इनमें अभी आपको समझ में आ गया होगा सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर बायो हो जाता है लाइफ प्रोसेस स्कोर वाइज, फिर हेरिडिटी आती है, how do organism reproduce आता है। ये दोनों सबसे लीस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर आपका कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन हो जाता है, आर एनवायरमेंट से भी कम आती है, ठीक है, लेकिन टोटल मार्क्स 30 मार्क्स का होना चाहिए। अब हम आगे बढ़ते हैं to the next point which is nothing else but chemistry. अब केमिस्ट्री भी फिजिक्स की तरह 25 मार्क्स की आनी चाहिए इन टोटल। कितने मार्क्स की? 25 मार्क्स की। तो भाई फिजिक्स 25 मार्क्स का हो गया, बायो 30 मार्क्स की हो गई, केमिस्ट्री 25, कितना हो गया भाई टोटल? 25 25 50, 50 और 30 80, 80 मार्क्स का आपका साइंस का बोर्ड पेपर बनता है जो सही है।
सही है। बाकी 20 मार्क्स आपको इंटरनल असेसमेंट से आती है, पक्का। अब आगे बढ़ते हैं। तो केमिस्ट्री में अगर आप देखोगे, केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशन से 3 से 5 मार्क के सवाल आते हैं, एसिड बेसिस एंड सॉल्ट से 2 से 4 मार्क्स का, मेटल्स एंड नॉन मेटल से 7 से 9 मार्क्स का, और कार्बन कंपाउंड से 8 से 10 मार्क्स का। यानी कि आपका केमिस्ट्री में सबसे important chapter marks wise is carbon compounds, उसके बाद मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, फिर केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस, फिर एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स। ये है बेसिस आपके मार्क्स, ठीक है। अगर आप मेरा सैंपल पेपर एनालिसिस देखोगे जो कुछ दिन पहले पहले लिया था, और एडिशनल प्रैक्टिस पेपर एनालिसिस भी अगर आप देखोगे, उनमें कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने बताया हुआ है। इनफैक्ट मैंने एक और सेशन लिया कुछ दिन पहले, important topics of class tenth CBSE releases, उसमें भी देखना आप, मैंने आपको चैप्टर बाय चैप्टर साइंस के हर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को बताया हुआ है मार्क्स वाइज। तो प्लीज नोट डाउन करना आफ्टर अगेन एनालाइजिंग और not only the CBSE sample paper but additional practice questions and past 10 years of paper, उसको एनालाइज करके हमने बनाया था उसको, तो प्लीज चेक it up, ठीक है। तब आप उसको चैप्टर के साथ साथ टॉपिक्स भी कौन कौन से इंपॉर्टेंट आपको समझ में आ जाएगी। कूल है, चलो भाई ये हो गया पूरा केमिस्ट्री। तो that was all for today, but let me show you the leader board and let me show you the course structure also of CBSE. You know क्या कहते हैं, मैं, मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं मैं प्रॉपर प्रूफ के साथ आऊँ, प्रूफ, पूरा प्रूफ दिखा के जाऊंगा, ठीक है। तो लीडर बोर्ड ये कहता है कि भाई सबसे टॉप पे है लाइट 10 मार्क्स का, लाइफ प्रोसेस भी 10 मार्क्स आ सकता है, कार्बन कंपाउंड भी 10 मार्क्स का आ सकता है। उसके बाद आती है electricity, metals and non metals, heredity, how do organisms reproduce, magnetic effects, current, chemical reactions and equations. फिर आता है our environment, control and coordination, human and the colourful world, acid base and salt. ये है आपका टोटल टॉप, पूरा पूरा साइंस का लीडर बोर्ड है, ये सिर्फ टॉप 10 में नहीं है, पूरा साइंस का लीडर बोर्ड ये है भाई साहब। डन है, सॉर्टेड है। चलो अब बिना वक्त बर्बाद किए hit the like button and share this video right now and subscribe to the channel जब तक मैं आपको प्रॉपर सीबीएसई का कोर्स स्ट्रक्चर दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो करना क्या है, आप बस गूगल करो भाई साहब CBSE Class 10 syllabus 2023-24 ये आ गया, क्लिक करो सीधा, आपको सबसे पहला वेबसाइट मिलेगा सीबीएसई का। खोलिए इसमें, यहाँ पर देखो सीबीएसई का ऑफिशियल वेबसाइट है, इसमें सेकेंडरी करिकुलम 9th and 10th में जाओ, मेन सब्जेक्ट में जाओ, साइंस है, साइंस पे क्लिक करो, ये आपका सिलेबस दे देगा आपको, ठीक है। अब इस सिलेबस में हमेशा 9th और 10th का सिलेबस साथ में होता है, तो ये 9th है 10th है, तो पहले 9th का आता है। देखो सबसे पहला 9th का कोर्स स्ट्रक्चर है ना, वैसे ही 10th का कोर्स स्ट्रक्चर होगा, इसी कोर्स स्ट्रक्चर की बात कर रहा था जिसमें सीबीएसई ने क्लियर हिंट दिया हुआ है कि भाई कितने मार्क्स सवाल किसमें से आने चाहिए। देखो कोर्स स्ट्रक्चर क्लास 10th का एनुअल एग्जामिनेशन यानी कि आपके फाइनल एग्जामिनेशन का स्ट्रक्चर क्या है, देखो इसको ध्यान से। अगर अभिषेक सर झूठ बोल रहे तो, तो इस वीडियो को शेयर मत करना, ना देखना, कोई बात नहीं, मेरे को मैं गलत इंफॉर्मेशन दूंगा ही नहीं। Chemical substances nature and behaviour, ठीक है, क्या है chemical substance nature and behaviour? आपका पहला यूनिट जो केमिस्ट्री का है जिसमें आते हैं आपके 4 chapter, metals and non metals, carbon compounds, chemical reactions and equation, acid bases and salt. कितने मार्क्स का है? 25, बोला था मैंने केमिस्ट्री 25 मार्क्स का करके आ गया। दूसरा वर्ल्ड ऑफ लिविंग, क्या है world of living? World of living is your biology के चैप्टर्स, लाइफ प्रोसेसेस हो गया आपका। उसके बाद क्या, उसके बाद भाई आपका है control coordination, how do organism reproduce, heredity, ठीक है, 4 चैप्टर कितने हैं? 25 मार्क्स।
सीबीएसई का ऑफिशियल करिकुलम है ये, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, मैंने कुछ बोला था नहीं, वहीं से उठाया मैंने। तीसरा नेचुरल फिनोमिना, तीसरा unit light human and the colourful world, कितने मार्क्स का है? बारह। <coughs> Effects of current, electricity, magnetic effects, तेरह। कितने हुए? पच्चीस, वही बोला था मैंने, ठीक है। नेचुरल रिसोर्सेज, क्या नेचुरल रिसोर्सेज? आर एनवायरमेंट का चैप्टर पांच मार्क्स, तो बायो का पच्चीस यहां पर और पांच यहां पर, तीस हो गया, ये बताया था मैंने। ये स्ट्रेट फॉरवर्ड करिकुलम में है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है बेटा। तो पच्चीस के पच्चीस मार्क्स आपके पास होंगे। लाइट और ह्यूमन आई से बारह मार्क्स के सवाल आएंगे, इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिक इफेक्ट से तेरह मार्क्स का, ये और पूरे केमिस्ट्री से पच्चीस, और वैसे ही पूरे बायो से तीस मार्क्स का। पांच मार्क्स का आर एनवायरमेंट डेडिकेटेड है, पांच मार्क्स का आर एनवायरमेंट डेडिकेटेड है, ठीक है बेटा। तो with all the proofs I given you guys the approximate blueprint and approximate chapter wise marks weightage. I really hope all of you guys understood now and enjoyed it and will appreciate us by sharing this video and subscribing to the channel and letting me know in the comment section कि आपको मैथ्स, एसएसटी और इंग्लिश का भी क्या ऐसा ही प्रॉपर एनालाइज्ड वीडियो चाहिए, बताना मुझे कमेंट्स में। Until we the next time, this is Abhishek signing off. Enjoy your life, stay home, stay safe and stay strong, and I will catch you guys in the next one. Peace.